हेलो दोस्तों नमस्कार आज हम आप सभी को यंशी क्यू का प्रेक्टिश नंबर सिक्स करवाएंगे तो चलिए इस व्यूडियो के शुरुवाद करते हैं पहला कोशन हमारा है मोहन एज विल एज इस फ्रेंड उसके बाद डाट डाट यहां पर है गिल्टी और यहां पर प्रतिव कुशन का चार बिकल्प दिया गया है इन्हीं चार बिकल्प में से हमें किसी एक का चुनाव करना है जो बिकल्प सही होगा उसी का हम चुनाव तो पहला कोशन हमारा है मोहन आज विल आज इस फ्रेंड्स अब इसमें आपसं एज है आपसं बी आर है आपसं सी एम है और आपसंडे जो है वर है तो पहले हमें देखें यहां पर आया हुआ है आज विल आज नियम है कि जब वाक्ष में दो सब्जेक्ट एज वेल आज से बिद से अलांग विद से जुड़ा हुआ हो तो जो सब्जेक्ट पहले आया हुआ है उसी के अनुसार हम लोग वर्व का यूज करते हैं पहला सब्जेक्ट मोहन है दूसरा सब्जेक्ट इस फ्रेंड्स है अब हमको यहाँ पे चार आप्षन में से एक आप्षन को चूज करना है जो राइट हो तो इस नियम के अनुसार कि अगर दो सब्जेक्ट आइज वेल आइज से बिद से अलांग बिद से तुगेदर से जुड़े हुए हो तो जो करता पहले आया हुआ है उसी के अनुसार हम लोग किरिया का यूज करते हैं तो यहां पर मोहन है तो मोहन के साथ आर का यूज होगा नहीं इसको हम कट कर देते हैं आयम है आयम का यूज आय के साथ होता है इसका भी यूज नहीं करेंगे वर है एक plural subject के साथ यूज़ किया जाता है अब इसमें बच्चा हमारा option A question number first के लिए option A is the right option इस question के लिए हम लोग option A का चुनाव करेंगे मोहन हमारा singular subject है और singular के साथ हम singular वर्व का यूज़ करेंगे इसलिए यहाँ पर हम लोग इसको फिल करेंगे और यह sentence हमारा right हो जाएगा इसी तरीकी से दूसरा sentence है you as well as he ready to go अब यहाँ पर दो subject को as well as से जोड़ा गया है पहला subject यहाँ पर you है और दूसरा subject यहाँ पर he है लेकिन नियम है कि जब दो subject as well as से with से along with से together से जुड़े हो तो जो subject पहला होता है उसी के अनुसार हम वर्व यूज़ करते है अब चुकि you हमारा plural है और you हमारा singular भी होता है लेकिन इसके साथ आने वाली किरिया हमेशा plural होती है तो you के अनुसार वास का यूज़ किया नहीं जाएगा option a wrong है उसके बाद यहाँ पर has दिया गया है has का यूज़ जो है भी 3 के साथ होता है तो इसमें भी 3 तो है नहीं तो has का यूज़ नहीं करेंगे उसके बाद option d है you के अनुसार is आये गर नहीं option a, option b, option d wrong हो गया अब इस questions के answer के लिए हम लोग option c को चूज़ करेंगे option c is the right option you के अनुसार यहाँ पर आ राएगा you as well as he are ready to go इस तरीके से यह questions हमारा right हो जाएगा तीसरा question हमारा है the teachers अब यहां पर सब्जेक्ट हमारा teachers है जो कि बहुबचन subject है बहुबचन करता है और यहां पर किरिया है भी थिरी टार्थ हमारा जो है भी थिरी के रूम में आया हुआ है तो teacher से यहां पर है teacher हमारा बहुबचन है तो बहुबचन के साथ हैस का यूज होता हैं तो इसका भी यूज नहीं होगा इस लिए आपसंसी दा राइट आपसंस के आंसर के रिए हम लोग आपसंसी को चूज करेंगे और यह सेंटेंस हमारा राइट हो जाएगा अगला कोशन मारा इस दा फरनीचर न्यू अब यह फरनीचर है जो कि सिंग्लर सब्जेक्ट है तो सिंग्लर सब्जेक्ट के साथ वर तो आये गा नहीं आपसंसं एक गलत है आपसंसं एक का चुना हम नहीं करेंगे उसके बाद option C है, यहाँ पे bill, तो bill का भी use हम नहीं करेंगे, क्योंकि bill के साथ b1 आना चाहिए, इसमें b1 नहीं है, तो option C का भी चुनाव नहीं करेंगे, option D यहाँ पे है, D में R है, R का use हम plural subject के साथ करते हैं, तो option D का भी चुनाव नहीं करेंगे, इसलिए इस question के लिए, option B is the right option, option B कुन चूज करेंगे, the furniture is new, अगला question हमारा, every girl, a doll, अभी यहाँ पे जो है, hedge और have और head का use जो है, past के अर्थ में हम लोग करते हैं, जब कोई चीज अपने past होती है, तो हम present tense में singular के साथ hedge, plural के साथ है, और past में head का use करते हैं, जैसे हम कहें कि मेरे पास एक कलम है, हम कहेंगे इसको इंगलिस में I have often, अगर हम कहें उसके पास एक कलम है, हम कहेंगे he has often, और उसके पास एक कलम थी अगर हम कहें, तो ठीक अर्थ में हम head का use कर लेते हैं, सबे करताओं के साथ इस तरीके से उस सेंस में हमें देखना है कि परतेग लड़की के पास एक गुडिया है तो पास के अर्थ में ना तो I am का यूज होगा और ना ही इस का यूज होगा आप्षं D भी नहीं चूस करेंगे हैं हम आप्षं C का भी चुनाव नहीं करेंगे अब हमारा बचा है यहां पर आपषं A और आप्षं D अब दोनों में किसी एक का चुनाव करना है तो इच सेंटेंज में इब्री गर्ल है तो यहां पर इब्री लगा गया लगा हुआ उसके बाद यहां पर गर्ल है तिस जो हमारा सब्जेट सिंगलर है और सब्जेट हमारा सिंगलर है तो सिंगलर के साथ हम सिंगलर वर्व का यूज करेंगे इसलिए आप्सन ए इस दा राइट आप्सन यहां पर हो जाएगा है इबरी गर्ल है डॉल पर टेंग लड़की के पास एक गुडिया है अगला सेंटेंस हमारा है इच मैंन एच बूमें इकुवल से अर उसी सेंस में हमें जैसे हमारा कुशन नंबर फाइब था उसी तरीके से कुशन मैंन और सी भी हमारा है हम है जों है आप यूज करेंगे पास तretched में तो पहले हम देखे कि यहां पर दो नाउन को एंड ऑडि किया गया दो नावन को end से add किया गया है और subject verb agreement में आपको बताया गया है कि जब दो singular subject को end से add करते हैं तो बहुचन बन जाता है और उसके साथ हम लोग बहुचन किरिया का use करते हैं बट इसमें जो है मैं के पहले इच है और बूमें के पहले भी इच है तो इस तरीके से अगर इच लगा हुआ है तो वह subject हमारा singular होगा और जब subject हमारा singular होगा तो किरिया भी singular होगी क्योंकि तो grammar का basic नियम है कि subject के अनुसार ही वर्म होना चाहिए अगर subject हमारा एक बचन है तो किरिया भी एक बचन की यूज़ करेंगे और करता हमारा जो है बहुचन है तो किरिया भी बहुचन यूज़ करेंगे तो यहाँ पर देखें आप आपका option A जो है वर्म है तो वर्म के साथ ing फार्म होना चाहिए तो यहाँ पर option A का चुनाओ नहीं करेंगे इसी तरीके से option C में M है इसके साथ भी ing फार्म होना चाहिए भी फूर तो option A और option C रांग है इन दोनों का चुनाओ हमें नहीं करना है अब option B में है और option D में है तो जिस तरीके से question number 5 था ठीक उसी तरीके से question number 6 भी हमारा है तो यहाँ पर हम जो फिल करेंगे option D को चूज करेंगे option D is the right option option B जो हमारा रांग है अगला question हमारा है दागंगा ए हॉली लेवर अब इसके लिए चार विकल्प दिये गए है आपसन A इज आपसन B वाज आपसन C वर और आपसन D आर अब चुकि दागंगा जो है singular subject है एक नदे का नाम है तो इसके साथ singular verb का ही यूज हम लोग करेंगे तो singular verb में वर का यूज नहीं करेंगे क्योंकि एक टूरस के साथ लगता है वर का यूज हम लोग बहुचन करताओं के साथ करते हैं और आर का भी यूज हम लोग बहुचन करताओं के साथ करते हैं तो आपसन C और आपसन D मुझे इस नहीं करेंगे अब यहां पर आपसंन इस Lewis है और 2011 अब यहां पर आपसंबी का भी हम्लोग तुबाम रहें यहां छुनाओ नहीं करेंगे क्योंकि गांगा के साथ अगर हम वाज का यूज करते हैं तो अर्थ हो जाएगा गंगा नदी एक पवित्र नदी थी और जबकि गंगा नदी आज भी पवित्र है इसको ऐसा माना गया है कि गंगा नदी जो है एक पवित्र नदी है तिसलिए इस कोर्शन के आप्शन के लिए हम आप्शन B का भी चु इस तरीके से question number 7 का option A right है, अगरा question नमारा है, the book that you gave me lost, वह किताब जो तुमने मुझे दी थी, या दिया था, वह खो गई, अब इसके लिए हम option A का चुनाव नहीं करेंगे, उसके बाद option R का भी चुनाव नहीं करेंगे, option B में R है, इसका भी हम चुनाव नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे book है, इसी के अनुसार ही हमें verb का यूज़ करना है, और book हमारा जो एक singular subject है, बुक हमारा जो एक singular subject है, तो singular subject के साथ हम singular verb का यूज़ करेंगे, तो option B का चुनाव नहीं करेंगे, क्योंकि R है यहाँ पे R का यूज़ जो है, बहुचन करताओं के साथ करते हैं, ठीप उसी तरीकी से option C, यहाँ पे where है, इसका भी यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि इसका यहाँ पे हम लोग is fill करेंगे, sentence हमारा हो जाएगा, the book that you gave me is lost, वह किताब जो आपने मुझे दे थी, खो गई है, अगला question है, Mr. and Mrs. Sinha, Mr. और Mrs. Sinha, इसमें दो subject हैं, एक subject Mr. है, और दूसरा subject हमारा Mrs. Sinha है, और दोनों को and से जोड़ा गया है, और रूल है कि जब दो singular noun को and से जोड़ते हैं, तो उसके साथ आने वाली किरिया बहवचन की होगी, तो option A का चुनाव हम लोग नहीं करेंगे, option A रांग है, option B भी हमारा वाज यहाँ पे है, तो यहाँ पर इसका भी हम चूज नहीं करेंगे, option B का भी चुनाव नहीं कि यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर option D जो है जै तो है इसका यूज नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर कोई V3 है नहीं, या पास के भी संस में हम है इसका यूज नहीं करेंगे, क्योंकि इस subject हमारा plural है, तो उसके साथ हैवाना चाहिए, तो इसके लिए हम option D का भी question number 10 हमारा है, half of the oranges, rotten, rotten का सड़ा हुआ, अब यहाँ पर दिया half of, rule है कि अगर half of के बाद countable noun है, half of के बाद अगर countable noun है, तो उसके साथ हम लोग जो है plural verb का यूज करते हैं, तो अगर half of के बाद जो है uncountable noun है, जिसकी गिन्ती ना किया जा सके, तो उसके साथ आने वाले किलिया similar होनी चाहिए, तो यहाँ पर orange जो हमारा है, एक countable noun है, इसकी गिन्ती किया जा सकता है, इसक या सबजेक्ट हमारा प्लूरल हुआ और प्लूरल सबजेक्ट हुआ तो इसके साथ हम प्लूरल बर्व का यूज करेंगे तो वाज हमारा सिंगुलर के साथ लगता है वाज का चुनाव नहीं करेंगे आपसं भी इज है इसका भी चुनाव नहीं करेंगे आयम का यूज जो है आई के साथ होता है इसका भी चुनाव नहीं करेंगे तो question number 10 के लिए option D जो है हमारा right option है sentence हो जाएगा half of the orange were written इस तरीके से या sentence हमारा complete हुआ